modi ji varanasi से मात्र डेढ़ लाख वोटों से जीते हैं।
Bharat के इतिहास में किसी भी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के लिए ये सेकंड लोएस्ट विक्ट्री मार्जिन है।
तो चलिए India के लार्जेस्ट पब्लिक इलेक्शन डेटाबेस के ऑथेंटिक डेटा और थोड़ी सी पेडिग्री के साथ में सच जानते हैं। Election year 1957 sitting prime minister Nehru ji, जीत का margin 29,000 votes. Election year 1962 और फिर से जीत का margin 64,000 votes. Election year 1967 sitting prime minister Indira ji और जीत का margin 91,000 vote. Election year 1971 again Indira ji and जीत का मार्जिन एक लाख ग्यारह हजार वोट। और दोस्तों इलेक्शन ईयर 1977 में बेइज्जती की सभी सीमाएं तोड़ते हुए इतिहास में पहली बार एक sitting prime minister Indira Gandhi पचपन हजार वोटों से हार जाती हैं। इलेक्शन ईयर 1996 कांग्रेस के sitting prime minister Narasimha Rao and जीत का मार्जिन 98,000 वोट्स। दोस्तों सच तो यह है कि राजीव गांधी को छोड़कर आज तक कांग्रेस के सभी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की जीत का मार्जिन डेढ़ लाख से हमेशा कम रहा है और इसी खौफ की वजह से पिछले 28 सालों में कांग्रेस के किसी भी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने कभी चुनाव ही नहीं लड़ा। दोस्तों आज Bharat के 20 मिलियन लोग इसलिए बेरोजगार हैं क्योंकि उनको ऐसे अनपढ़ और अंगूठा छाप में Bharat का भविष्य दिखता है। तो दोस्तों इस वीडियो को अपनी स्टोरी पे लगा के लोगों को सच दिखाओ और वंडर वाई को फॉलो कर लो।